जय हिंद। आज है 12 March 2024 और 12 March 2024 से बनने वाले सभी महत्वपूर्ण Current Affairs के क्वेश्चन के बारे में जानेंगे और उससे जुड़ी जो भी अन्य जानकारी होगी उसके बारे में भी जानेंगे। और आज का जो ये सब क्वेश्चन है उसको अपने टेलीग्राम चैनल पर डाल देंगे, इसका डिस्क्रिप्शन हम लिंक में दे देंगे। तो पहला क्वेश्चन है, किस फिल्म ने उनहत्तरवां ऑस्कर पुरस्कार जीता है? तो ऑप्शन ए है ओपेनहाइमर। ओपेनहाइमर एक वैज्ञानिक का नाम है जिन्होंने परमाणु बम की खोज की थी। परमाणु बम खोजने के बाद से बहुत निराश हुए क्योंकि ये जो खोज किए थे उससे दुनिया का विनाश हो सकता है। तो इसके बाद से ये गीता पढ़ना शुरू कर दिए थे। परमाणु बम खोजने के बाद से पता चला कि ये दुनिया के विनाश के लिए काम आ सकता है, तो फिर उसके बाद से उन्होंने अपने मन की शांति के लिए गीता पढ़ना शुरू किया था। और ये ऑस्कर पुरस्कार कहाँ दिया गया है? तो ये दिया गया है अमेरिका के कैलिफोर्निया के लॉस एंजलिस में दिया गया है। इस फिल्म को कुल सात पदक मिले हैं और सबसे सर्वश्रेष्ठ इस फिल्म के ही अभिनेता को सर्वश्रेष्ठ अभिनेता भी घोषित किया गया है, सर्वश्रेष्ठ अभिनेता का पुरस्कार मिला है। तो वो कौन है अभिनेता? किलियन मर्फी। कौन है? Cillian Murphy। और सर्वश्रेष्ठ निर्माता को का भी पुरस्कार इसी फिल्म से मिला है। इस फिल्म के निर्माता क्रिस्टोफर नोलान हैं, उनको सर्वश्रेष्ठ निर्माता के रूप में पुरस्कार मिला है। तो इतना सारा पुरस्कार इस फिल्म को मिला है। अगला प्रश्न, किस भारतीय युगल ने फ्रेंच ओपन बैडमिंटन टूर्नामेंट जीता है? तो ऑप्शन ए और ऑप्शन बी, सात्विक साईराज और चिराग शेट्टी, इन दोनों ने फ्रेंच ओपन बैडमिंटन टूर्नामेंट जीता है। अगला प्रश्न, डीआरडीओ ने डीआरडीओ ने किस मिसाइल का सफल परीक्षण किया है? तो डीआरडीओ ने अभी अग्नि फाइव मिसाइल का सफल परीक्षण किया है। मिशन दिव्यास्त्र के अंतर्गत इसका परीक्षण किया गया है। ये स्वदेशी है, किसी प्रकार के विदेशी कोई भी तकनीकी इसमें यूज नहीं किया गया है, स्वदेशी तकनीकी से इसको बनाया गया है। अगला प्रश्न, किस राज्य में आम जनता के लिए हेलीकॉप्टर यात्रा शुरू की गई है? तो ये शुरू की गई है मेघालय में। कहाँ शुरू की गई है? मेघालय में। मेघालय के इम्फाल से उखरुल जो है जगह, इम्फाल से लेकर उखरुल तक ये हेलीकॉप्टर यात्रा होगी। अब बात मेघालय की है तो मेघालय के सीएम कौन है? कनराड संगमा। और वहाँ के राज्यपाल कौन है? फागू चौहान। अगला प्रश्न, भूमि भेदन रडार सर्वेक्षण कहाँ शुरू की गई है? तो भूमि भेदन रडार सर्वेक्षण शुरू की गई है हरियाणा में। कहाँ शुरू की गई है? हरियाणा में। ये भूमि भेदन का मतलब भूमि के नीचे, इस रडार से भूमि के नीचे की जो सतह है उसके बारे में सर्वेक्षण किया जाएगा इस रडार से। अभी हरियाणा में किया गया है तो हरियाणा के सीएम कौन है? मनोहर लाल। और वहाँ के राज्यपाल कौन है हरियाणा के? बं, बंडारू दत्तात्रेय। अगला प्रश्न, देश और विदेश की सौ महिलाओं ने किस प्रदेश में ड्रोन की उड़ान भरना सीखी है? तो अभी सौ से भी अधिक महिलाएं थीं, लगभग सौ ही थी, तो ये उड़ान भरी हैं मध्य प्रदेश में। उन्होंने सीखा है कि ड्रोन को कैसे चलाया जाए।
अगला प्रश्न, वंदे भारत ट्रेन किन दो शहरों के बीच चलने की मंजूरी मिली है? ट्रेन को किन दो शहरों के बीच चलने की मंजूरी मिली है? तो ये मंजूरी मिली है लखनऊ से देहरादून के बीच चलेगी। वंदे भारत जो ट्रेन है वो लखनऊ से देहरादून के बीच चलेगी। अगला प्रश्न, राष्ट्रीय स्तर की स्कीइंग चैंपियनशिप कहाँ शुरू की गई है? तो इसकी शुरुआत हुई है चमोली में। ये उत्तराखंड का एक ज़िला है चमोली, वहाँ पे शुरू की गई है। अभी स्विट्जरलैंड में यही जो स्कीइंग हो रहा है उसमें छः लोग लापता हो गए हैं, बर्फ़ के नीचे दब हो गए हैं, तो वहाँ उनकी खोज चल रही है। तो ये सब घटनाएं होती रहती हैं। ये कहाँ शुरू हुआ है? राष्ट्रीय स्तर का अपने देश में कहाँ शुरू हुआ है? तो चमोली में इसकी शुरुआत हुई है। अगला प्रश्न, सातवीं बार संतोष ट्रॉफी चैंपियनशिप किसने जीता है? तो ये जीता है अरुणाचल प्रदेश के सेना ने। किसने जीता है? अरुणाचल प्रदेश के सेना ने जीता है। ये संतोष ट्रॉफी फुटबॉल खेल में दिया जाता है और ये सत्तर सतहत्तरवां संतोष ट्रॉफी था। कौन था? सतहत्तरवां फुटबॉल खेल था जिसमें संतोष ट्रॉफी अरुणाचल प्रदेश के सेना ने जीता है। अब बात अरुणाचल प्रदेश की है तो अरुणाचल प्रदेश के सीएम कौन है? पेमा खांडू। और वहाँ के राज्यपाल कौन है? कैवल्य त्रिविक्रम परनाइक। नाम थोड़ा बड़ा है, कैवल्य त्रिविक्रम परनाइक। अगला प्रश्न, उत्तराखंड में तीन दिवसीय किसान मेला का आयोजन कहाँ किया गया है? तो ये आयोजन किया गया है पंतनगर में। पंतनगर में कृषि विश्वविद्यालय है, यहीं से जो अपना शुरू हुआ था हरित क्रांति, पंतनगर से ही शुरू हुआ था। भारत में जो हरित क्रांति हुआ था उन्नीस सौ पैंसठ में, छाछठ सड़सठ में, तो वो यहीं से पंतनगर से ही शुरू हुआ था। पंतनगर में भारत का सबसे पहला कृषि विश्वविद्यालय वहीं खोला गया था। अगला प्रश्न, किस मंदिर के आरती का प्रसारण अब प्रतिदिन दूरदर्शन पर किया जाएगा? तो ऑप्शन बी है राम मंदिर का। अयोध्या का राम मंदिर जो है वहाँ पे जो सुबह साढ़े छः बजे आरती होगा उसका प्रसारण दूरदर्शन पे किया जाएगा। प्रत्येक दिन होगा, साढ़े छः बजे आरती होगा, इसका प्रसारण प्रत्येक दिन दूरदर्शन पर किया जाएगा। अब वैसे भी कोई दूरदर्शन देखता नहीं है। शुरू में जब एंटीना का ज़माना था, साइकिल का रिंग लगा के एंटीना वाला, उस समय दूरदर्शन देखा करते थे। अब तो डिश आ गया है तो बहुत सारे चैनल आ गए हैं। अगला प्रश्न, किस भारतीय नाविक, नाविक हो गया है यहाँ, नाविक ने स्पेन में यूरोपा, यूरोप नहीं यूरोपा कप में स्वर्ण पदक जीता है? तो ये जीता है ऑप्शन ए विष्णु सर्वानंद। किसने? विष्णु सर्वानंद ने नाविक में, यानी तैराकी जो नाव को जो तैराया जाता है, सबसे तेज़ कौन नाव चला लेता है, उसमें इन्होंने स्वर्ण पदक जीता है। अगला प्रश्न, पीएम सूर्य घर योजना के अंतर्गत किस राज्य में अनुदान पर सोलर मिलना शुरू हो गया है? तो ये हुआ है मध्य प्रदेश में। कहाँ हुआ है? मध्य प्रदेश में ये सोलर मिलना शुरू हो गया है। इसके अंतर्गत प्रत्येक घर पे सोलर दिया जाएगा। तो अगर जिसको एक यूनिट मतलब एक हज़ार वाट की ज़रूरत है तो उसके लिए सरकार तीस हज़ार रुपया सब्सिडी देगी, अनुदान देगी। अगर किसी को दो यूनिट यानी दो हज़ार वाट की ज़रूरत है तो उसके लिए सरकार साठ हज़ार रुपये देगी अनुदान। और अगर किसी को तीन यूनिट की ज़रूरत है तो उसको सरकार अठहत्तर हज़ार देगी। कितना? अठहत्तर हज़ार देगी। एक यूनिट के लिए तीस हज़ार, दो यूनिट के लिए साठ हज़ार और तीन यूनिट के लिए अठहत्तर हज़ार अनुदान देगी सोलर पैनल जो लगवाता है अपने घर पे। अगला प्रश्न, महिला और किशोरियों की सुरक्षा के लिए रेस्क्यू मोबाइल वैन कहाँ शुरू की गई है? तो ये शुरू की गई है उत्तराखंड में। कहाँ शुरू की गई है? उत्तराखंड में शुरू की गई है। महिला और किशोरियों की सुरक्षा के लिए ये मोबाइल वैन शुरू की गई है। अब बात उत्तराखंड की है तो उत्तराखंड के सीएम कौन है? पुष्कर सिंह धामी। और उत्तराखंड के राज्यपाल कौन है? गुरमीत सिंह। कौन है? गुरमीत सिंह। अगला प्रश्न, नई शिक्षा नीति के अनुसार तीन से छः वर्षों के बच्चों की प्राथमिक पढ़ाई कहाँ होगी? तो ये पढ़ाई होगी आंगनवाड़ी में पढ़ाई होगी। वैसे भी आंगनवाड़ी में पढ़ाई कहाँ होता है, बस लोगों के लिए खिचड़ी उचड़ी मिल जाता है। मतलब उत्तर प्रदेश की बात कर रहे हैं, बच्चों को बस खिचड़ी मिल जाता है, अधिकतर तो खिचड़ी ही मिलता है और बाकी कुछ और खाने पीने के सामान मिल जाता है। बाकी पढ़ाई होता नहीं, कोई आता है आंगनबाड़ी की कोई कार्यकर्ता आती हैं, कोई आती ही नहीं है। तो ये बहुत सारा कमज़ोर व्यवस्था है। और नई शिक्षा पद्धति है पाँच तीन तीन चार के हिसाब से पढ़ाई होगी। तो ये आज के कुछ Current Affairs के क्वेश्चन थे जिसको याद रखिएगा। जय हिंद।